आप सुन्दर काण में श्रवन करते हैं कि कैसे रावन के पुत्र ने हनुमान जी के उपर ब्रह्मस्तर का प्रेव किया लेकिन एक कथा और मिलते है जिसमें नारद के कार्ण हनुमान जी के इश्ट हनुमान जी के आराध्य भगान श्री राम ने भी नारद के प्रब्रमस्तर का प्रेव सेंकट मोश्टन हनुमान जी जैसा भग्त ना तो कभी हुआ है और आगे होगा कई ऐसे प्रसंग मिलते हैं जो पड़े वीचित्र हैं वीचित्र तो हम सभी पढ़ते हैं कि किश्किन्दा कार्ण में भगवान से मिलन होने तक जब तक हनुमान जी राम जी से नहीं मिले थे तब तक तो अलग रहे लेकिन उसके बाद एक शण के लिए भी वो भगवान से अलग नहीं होगा एक बार नारद मुने हनुमान जी की परिक्षा लेने के लिए कि हनुमान जी कैसे भगते हैं ये पर्खने के लिए भगवान राम के यहां आए भगवान राम ने रात्री भोज का आयोजन किया जिसने महरशी विश्वा मित्रे पे बदा रहे हुए थे नारद जी ने हनुमान जी को पुसला दिया भ्रहम में डाल दिया कि महरशी विश्वा मित्र जो है वो जागा, स्वागत, सतकार पसंद नहीं करते हैं बहुत सेवा मत करना और नारद जी ने तो जो कहा हनुमान जी ने सवेकार करके और दूर दूर रहने लगे कि कहीं विश्वा मित्र क्रोदे तो नहीं हो जाए और उधर नारद ने जाके विश्वा मित्र चीज़ से कह गया कि देखो हनुमान को कितना अभी मान हो गया है आप संद आएं है और हनुमान जी को संद शिरोमनी कहा जाता है लेकिन वो आपका बिल्कुल भी ध्यान नहीं कर रहे आपके और बिल्कुल भी नहीं देख रहे विश्वा मित्र उनकी बातों पर आ गए और भगवान राम से कहा कि देखो कि तुम्हारा भक्त कैसा है एक बार भी मेरे सामने नहीं आया ना कोई सेवा ना सतकार लगता है से घमंड हो गया भगवन आपके से दंडित करना चाहिए अब हनुमान को मारन के लिए राम जी ने कई तीर चलाए कई बान चलाए दंडित करने के लिए लेकिन हनुमान जी पर कोई प्रभाव कोई असर नहीं हुआ और अन्त में भगवान ने वही ब्रह्मस्तर का प्रयोग किया लेकिन हनुमान जी को इस बार भी उससे कोई हाली नहीं हुए अब नारा जी हनुमान जी से कहने लगे कि हनुमान उस समय तुम ब्रह्मस्त्र में बंद गए लेकिन आज ब्रह्मस्त्र का भी तुम्हारे उपर प्रभाव क्यों नहीं हो रहा है ब्रह्मस्त्र से बचना संभव है हरुमान जी ने कहा कि ब्रह्मस्त्र में भी इतनी पावर नहीं मुझे बांद सके ये तो मैं स्वेयम उसमें बंद गया उसका सम्मान किया और उस समय में सीता की अनवेशन में उसकी खोज में गया हुआ था उसका पता लगाना और वो सूचना आके देनी है लेकिन आज जब ब्रहमस्तर का भगवान ने प्रियोग किया तो मैं भगवान का नाम जपने में इतना व्यस्ता इतना व्यस्ता कि मुझे पता ही नहीं लग रहा कि मेरे आज़ पास क्या हो रहा है और अगर पता लगता तो मैं उसमें बंद जाता ना ब्रमस्र में ना उस समय इतना मल था ना इस समय उतनी शक्ती थी कि वो मुझे बाज़ सकता लेकिन उस समय में स्वेवब बंद गया और आज भगवान का नाम जपने में इतनी व्यस्ता इतनी तनमेता था जिए मुझे इसका आभास ही नहीं हुआ हनुमान जी से सीख लेने चाहिए भगवन नाम में उसके सुमिरन में इतनी तनमेता हो जाए हम इतने रत्य हो जाएं कि हमारे आज पास क्या घट रहा हमें उसका भी भानने रहे नार जी को अपने भूल का है सास हुआ और अपने इस गलते के लिए उन्होंने हनुमान जी से खिशावा मांगी